हलो गाई सुबा के बज रहे हैं नौ और अभी मैं उठ चुका हूँ अभी देखिए छाता लेकर निकल चुका हूँ क्योंकि बारिस हमारे यहां चालू है और अभी बारिस हो रही है यह रात से ही बारिस हो रही थी और रात में काफी जादा हुई है और दिन में तो हो रही ह थोड़ा थोड़ा और क्योंकि मैं निकल चिका था इधर बाहर घूमने के लिए मैं कहाँ छोटा सा बलोग बना लो देखिए घर में भी पानी पूरा घुज गया है बारिस की वज़ा से पूरा देखिए पूरा पानी लग गया है पूरा उधर हमारा खेत है और यह रहा मसीन टेबल जोकि इसको तोप दिये हैं बारिस की वज़ा से पूरा देखिए कितना वहरा वहरा हो गया है पूरा कीचड़ हो गया है रास्ते हैं पूरा रास्तम कीचड़ हो गया है पानी तो बर्सा ही है और यह देखिए जर्य भी हमारी तैयार हो चुकी है रोपाई के लिए और यह मेरा केले का पेड़ जो कि मैं लगाया था केले का पेड़ और इधे देखिए छोटे-छोटे भी निकल नहीं है बारिस में बारिस में छोटे यह जो है तीबल का पानी आता है जिसको बरहा बोलते हैं पानी भी हावा भी चल रही है और इधर इंजर रखा है यहां पर जो जर्य होती ना उसको भरने के लिए रखा है और देखिए केले का पेड़ पूरा लगा हुआ है बड़ा वाला केला और इधर देखिए पूरा फर भी लग चुका है देखिए लग गया है कि अभी छोटा छोटा है बहो है जोटा छोटा है ओर अम्रूद के पाँ descended है हम अपके हम तो पूरे ठीक चुका है जाएस तो पानी पाज्ब्साइब कि उन्हें कि पाणि पा रहा था इस वाजा से इन फाल नह और इस खेत मेरा पूरा उर्द का है और इसमें फल भी लगे हैं ननुगा का पेड़ पूरा घर में पानी गुष गया है इतना वारिस हो रही है इधर भी पूरा बढ़ चुका है पानी आज़े और इदर कर लें यह जो है रसरी बनाने के लिए वह निकाल नहीं है जो है बोरी है उसका जो बीना है उसको निकाल नहीं है उससे बनेगा हमारा रसरी जो इधर परी इधर खिल रही है आप बाegसा अपारी, है यह कुछा किया एंग बाइ पूपारी आप्छ चैढ को मांची जाओ पूप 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 क्या धि कृड़े बास यह ऴूप यह त power बास अवैं Peace पूप पे खरे हचे धड़े झाल झाल